एक्सपेरिमेंट है तू मेजर दा इंटर्न डायमेटर और डेफ्ट अफ ए गिवन विककर यूजिंग वर्नियर कैलिपर और एक विककर इंटर्न डायमेटर के लिए इनर जाज को हम रखके ये तो ये रीडिंग हम नोट कर लेंगे इंटर्नल डायमेटर के लिए रीडिंग नोट करने का तरीका वही है 4.8 और वनियर वनियर रीडिंग जो उपर सीदी कौन साइट कर रही है वो ग्रीब की वन है वनियर वन है तो इसको लिस्ट काउंट से मल्टिप्लाई कर दिया फॉइंट जीरो वन 4.81 क्योंकि क्रेक्षन वनियर का जीरो और में का जीरो कौन साइट कर रहें इसलिए वनियर इर्र इसमें जीरो यह 4.81 थोड़ी सी लोकेशन चेंज करने के बाद फिर से डामेटर नोट करेंगे तब की बाद डामेटर 4.7 स्टो कर रहा है और जो वनीर रीडिंग उपर कौन साइड कर रही है वो है 2 4.7 और 4.7 और 4.7 और वनीर रीडिंग है 1.7 और 1 20 की वेली बरके हम मीन निकाल लेंगे चलाकर इसकी लेंथ निकालेंगे और यहां पर टच करके तो यह जो भी रीडिंग होगी इस रीडिंग को हम नोट कर लेंगे यह रीडिंग होगी इसकी लेंथ की यह रिडिंग है 7.4 और जो में स्केल वर्निट स्केल के रिडिंग कॉन साइड कर रही है वह है 5 7.4 और यह 5 इन दे सेम वे इडिंग यहां पर साइड में लेंगे इसकी पोजिशन चेंज करके फिर से टेफ्ट नोट करेंगे सेकंड रिडिंग और एक रिडिंग यहां पर साइड में ले लेंगे तो इस तरह से तीन रिडिंग ले लेंगे मीन जो इसकी इसका डायमेटर है 4.78 और यह इसकी जो डायमेटर है उसका मीन हमने कल्कुलेट किया है यह है 7.52 अब वाल्यूम कल्कुलेट करना है तो यह फार्मले में हम वेल्यू बढ़ देंगे 3.14 इंटू डायमेटर है 7.48 वाल्यूम कल्कुलेट कर देंगे वह होगा वॉल्यूम यह है 134.87 क्यूबिक सेंटिमेटर